नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेघा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं the news launcher. Bharatiya Janata Party में कुछ हलचल सी मच रही है। Modi का परिवार अब Modi का परिवार नहीं रहा, अब ये Modi परिवार के सदस्य एक नए परिवार की ओर जा रहे हैं और ये परिवार है Akhilesh का परिवार, यानी कि समाजवादी पार्टी। अब क्या है पूरी खबर बताऊंगी आपको, लेकिन इससे पहले ये समझ लीजिए कि समाजवादी पार्टी ने एक नई रणनीति तैयार की है। सातवें चरण के मतदान होने हैं 1 जून को, जो कि अंतिम पड़ाव का मतदान होना है, और उसके बाद 4 जून को काउंटिंग होनी है। अब उसके बाद तो नतीजे आ ही जाएंगे, साफ हो जाएगा कि क्या देश में लहर है, परिवर्तन की लहर है, ये सत्ता की लहर है। लेकिन अभी आपको बता दें कि जो रणनीति, जो दाव खेलने का काम Akhilesh ने किया है, उससे साफ हो जाता है कि समाजवादी पार्टी काफी मजबूत उत्तर प्रदेश में नजर आ रही है। पहले चरण, दूसरे चरण के बाद भी लगातार Akhilesh ने अपनी रणनीति में बदलाव किए हैं, उलटफेर किए हैं, ताकि सशक्त होकर इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ सके। और इसी रणनीति के तहत अब भारतीय जनता पार्टी के सदस्य आ चले हैं समाजवादी पार्टी की ओर। मैं बात कर रही हूं दो ऐसे नेताओं की, और इनका आना समाजवादी पार्टी में और इनको टिकट मिलना अपने आप में दिलचस्प है, क्योंकि ये दोनों ही नेता अपने जाति में काफी ज्यादा प्रभाव रखते हैं। मैं बात कर रही हूं रमेश बिंद की और छोटे लाल खरवार की। रमेश बिंद वही है जो मौजूदा भदोही लोकसभा सीट से सांसद है, जिनकी पत्नी 2014 में चुनाव लड़ती है मिर्जापुर सीट से, और मिर्जापुर सीट से अनुप्रिया पटेल द्वारा उन्हें शिकस्त मिल जाती है। हालांकि अगर मैं बात करूं रमेश बिंद की, तो रमेश बिंद मौजूदा सांसद तो भदोही से है, 2019 में भी ये जीते जिस तरीके से, और अब अनुप्रिया पटेल काफी ज्यादा, क्योंकि 2019 में भी वो जीती है और इसको लेकर मिर्जापुर काफी ज्यादा हॉट सीट बन रखा है। अब मिर्जापुर का जातीय समीकरण भी समझ लें। बिंद समाज काफी ज्यादा है, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, सामान्य वर्ग भी हालांकि काफी संख्या में है, लेकिन अगर वैश्यों की तादाद की बात करूं तो कुल 18% है और कुल आबादी, कुल मतदाता जो है वो 25 लाख के करीब है। ऐसे में दिलचस्प हो जाता है कि वही समाजवादी पार्टी जिसने राजेंद्र बिंद के टिकट को काटकर टिकट देने का काम किया है रमेश बिंद को, जो मौजूदा सांसद तो बिदोही से हैं, लेकिन अब वो समाजवादी पार्टी में हाल ही में आ गए। अब ऐसे में सवाल उठता है कि हाल ही में आए समाजवादी पार्टी में भारतीय जनता पार्टी के परिवार के सदस्य को टिकट देने का काम जो Akhilesh यादव ने किया है, वो उस रणनीति का महज एक नमूना है, क्योंकि इससे पहले भी आपने देखा कि किस प्रकार से पूर्व सांसद रॉबर्ट्सगंज से, यानी मैं बात कर रही हूं छोटेलाल खरवार की, वही छोटेलाल खरवार जो अपने जाति में तो ज्यादा प्रभाव रखते ही हैं, साथ ही जो सटे हुए इलाके हैं, जो सोनभद्र का इलाका है, उसमें भी काफी ज्यादा प्रभाव रखते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें 2014 में चुनावी मैदान में उतारा था और उस समय उन्होंने बम्पर जीत सुनिश्चित की थी, हासिल किया था। बीएसपी के प्रत्याशी शारदा प्रसाद को एक लाख नब्बे हजार वोट से हराकर सांसद के रूप में चुने गए थे जनता द्वारा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में उनके साथ एक खेला कर दिया और उस खेला के तहत 2019 के लोकसभा चुनाव में खरवार को टिकट नहीं दिया गया, टिकट कट गया। हालांकि 2014 में यही इतने भारी अंतर से जीत इन्होंने दर्ज भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर ही की थी और वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अब इन्हें टिकट नहीं दिया। तो व्यक्तिगत तौर पर भी बहुत बुरा हुआ इनके साथ, राजनीतिक तौर पर भी, क्योंकि जीत सुनिश्चित करके, जीत विजय प्राप्त करके, विजय हासिल करके इन्होंने अपने प्रतिष्ठा, अपनी प्रतिभा का प्रमाण तो दे ही दिया, लेकिन बावजूद इसके टिकट कट गया। और यही कारण है कि अब समाजवादी पार्टी में ये आते हुए दिखते हैं, क्योंकि उन्होंने समाजवादी पार्टी के समक्ष भी ये दाव प्रस्तावित किया, टिकट लेने की इच्छा जाहिर की और समाजवादी पार्टी ने उन्हें थम्स अप दे दिया, अग्री हो गए वो। यानी कि यहां पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा सिनेरियो, पूरा का पूरा दृश्य अपने आप में प्रत्यक्ष तौर पर जिन दो नेताओं का जिक्र कर रही हूं मैं, मिर्जापुर की सीट से अनुप्रिया पटेल के खिलाफ चुनावी मैदान में समाजवादी पार्टी ने रमेश बिंद को उतारा है और इससे पहले राजेंद्र बिंद को टिकट हालांकि फाइनल हुआ था, लेकिन उस समय होल्ड पर रख दिया गया था, क्योंकि उस समय रॉबर्ट्सगंज का मुद्दा और ये लोकसभा सीट काफी ज्यादा चर्चित थी और इसको लेकर भी कयास लगाए जा रहे थे कि टिकट bjp से आए समाजवादी पार्टी में छोटे लाल खरवार को मिल सकती है और हुआ भी यही, और उस समय इसे होल्ड पे रखा गया था मिर्जापुर की सीट को। लेकिन अब मिर्जापुर की सीट पर भी फाइनल हो चुका है नाम और रॉबर्ट्सगंज की सीट पर भी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के voting तो निपट चुके हैं पहले, दूसरे, तीसरे चरण में। आपने खुद देखा कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बीएसपी और समाजवादी पार्टी ने कितनी उम्दा रणनीति के तहत प्रत्याशियों को मैदान में उतारा और ये रणनीति कितनी कारगर होती है, कितनी सफल होती है तो चुनावी नतीजों के बाद पता चलेगा। लेकिन संदेह, कुछ संकेत मिलने लग गए। एक खबर भी हमने चलाई थी जिसमें हमने बताया था कि इंडिया गठबंधन की जीत सामने आ रही है, क्योंकि बीएसपी का एक कैंडिडेट खुद अपना हार स्वीकार करते हुए मुस्लिम मतदाताओं पर अपने हार का ठिकरा फोड़ देता है, जिससे साफ है कि इंडिया गठबंधन को मजबूती मिल रही है या इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों में दम तो है। खैर, ये तो रही पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात। मौजूदा पूर्वांचल की अगर मैं बात करूं, क्योंकि खास तौर पर अभी सातवें चरण का मतदान जो एक जून को होना है, जिसको लेकर नामांकन की पूरी प्रक्रिया और पूरा जो माहौल बनाया जा रहा है, रैलियां हो रही है, संबोधन किया जा रहा है, नुक्कड़ सभाएं आयोजित की जा रही है, उससे भी आप दमखम देख सकते हैं। एक दृश्य तो ऐसा था जिसमें प्रियंका गांधी वाड्रा माइक न उपलब्ध होने की वजह से वहां पर खड़े होकर दहाड़ लगाती है, भाषण देती है, दमदार भाषण देती है और लोगों को संबोधित करती है। ये छोटे-छोटे वो अंश है जिससे ये मालूम होता है कि इंडिया गठबंधन कितनी ज्यादा जमीनी स्तर पर सशक्त नजर आ रही है और वोकल नजर आ रही है। जिन मुद्दों को उठाकर समूचा इंडिया गठबंधन चुनाव लड़ रहा है वो अपने आप में पर्याप्त है। इस बात को भी समझने के लिए कि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी चुनावी मुद्दों के अभाव में 400 पार के नारे तो लगा रही है, लेकिन जमीनी स्तर पर न कार्य हो रहे हैं, न मुद्दे हैं, न गिनवाने के लिए उपलब्धियां हैं, तो वहीं दूसरी तरफ चुनावी प्रचार में कभी स्टार प्रचारकों को लाया जाता है, कभी इस तरीके से अमेठी और रायबरेली में फील्डिंग की जाती है प्रत्याशियों की। और अभी मौजूदा समाजवादी पार्टी ने जो टिकट काट कर जो टिकट में फेरबदल किया है, जैसे एक और खबर मैंने आपको बताई थी कि लखनऊ में सूरत कांड न हो जाए इसके लिए बैकअप भी तैयार रखा था Akhilesh यादव ने। ये कुछ कुछ ऐसे संकेत है जिससे मालूम होता है कि समाजवादी पार्टी अपने राज्य में, या खास तौर पर मैं बात करूं कि लोकसभा सीटों पर जिस पर चुनाव हो रहे हैं, जो हॉट सीट भी है और वो, वो सीटें जो ज्यादा चर्चा का पात्र भी नहीं है, सभी सीटों पर अलग-अलग तरीके की रणनीति समाजवादी पार्टी ने बना रखी। और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन भी कभी स्पेशल 24, कभी खुद प्रियंका गांधी, कभी सोनिया गांधी, कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं अपने कैंपेनिंग स्ट्रेटजीज। और यही कैंपेनिंग स्ट्रेटजीज का ही नतीजा है कि अब आम जनता जब उनसे पूछा जाता है तो उनके मन में बहुत से चीजें हैं और बदलाव की एक लहर देखने को मिल रही है। अब देखना दिलचस्प होगा कि ये दोनों ही नेता जिसको समाजवादी पार्टी ने टिकट दिखा दिया है, जो है तो मोदी के परिवार के सदस्य, लेकिन अब ये Akhilesh के परिवार के सदस्य हो चले हैं। इनका Akhilesh के परिवार में स्वागत तो किया गया है, लेकिन जनता उनका कितना स्वागत करेगी अब ये देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल आज की वीडियो को समाप्त करते हैं। आपकी क्या राय है उत्तर प्रदेश की इन दोनों लोकसभा सीटों पर, मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज? कमेंट सेक्शन के जरिए मुझ तक पहुंचाई। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मिलती हूं आपसे ऐसे ही वीडियोस के साथ। धन्यवाद।